गाइस, 365 दिन यानी कि एक साल पूरा हो चुका है इस कोविड पैंडेमिक का। क्या कुछ बदला? आंसर बहुत स्ट्रेट एंड सिंपल है, नहीं, नो, बिग नो। लेकिन क्या हम अभी भी इससे चेते हैं? बिल्कुल भी नहीं। States after states are imposing lockdown in their local cities. So hi guys and welcome back to your own channel. मैं हूं आपका Vishal sir, Vishal Kumar Jaiswal. Guys, यहां पर अब जबकि एक साल पूरा हो चुका है इस कोविड पैंडेमिक का, स्थिति सेकंड वेव की आ चुकी है, आ चुकी है और केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। देश के कई राज्यों में हर दिन, हर दिन 1000 से ज्यादा केसेस देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं, दिल्ली में हर दिन 1000 से अबव के कोविड पेशेंट्स देखने को मिल रहे हैं। गुजरात की अगर हम बात करें तो ये केसेस 1640 केसेस हो चुके हैं, जबकि नवंबर दो हज़ार, अ, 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 बीस में, यानी कि 17 नवंबर की मैं बात कर रहा हूं, 607 केस थे। मतलब पिछली बार से इधर अभी ज्यादा है, 3-4 महीना बीता है और इधर अभी ज्यादा केसेस निकल करके आ रहे हैं गुजरात में। तमिलनाडु ने अपने यहां के सभी जो स्कूल्स हैं, अ, उसको क्लोज कर दिया है। बड़ा सवाल है कि क्या हम एग्जाम्स ले पाएंगे board exam 2021? आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए। बड़ा सवाल है कि एग्जाम ले पाना ऐसे सिनारियो में कैसे संभव होगा, जबकि हमारे पास में इस वक्त का लेटेस्ट अपडेट जो है वो है कर्नाटक के एमआईटी कैंपस, यानी कि Manipal institute of technology campus का, जिसको कि पूरे के पूरे कैंपस को वहां पे कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है। आज की मैं अगर आपको अपडेट दूं तो 299 केसेस वहां पे हो चुके हैं और आपको बिलीव नहीं होगा कि ये पूरे, मतलब अभी क्या कितना और केसेस निकल करके आएगा ये कह पाना मुश्किल है, क्योंकि जिस वक्त ये पैंडेमिक वहां पे मतलब, अ, अ, एक तरह से उठना शुरू हुआ एमआईटी कैंपस में, तो उस वक्त वहां पे 5800 से भी ज्यादा स्टूडेंट्स मौजूद थे। और सबसे शॉकिंग अपडेट जो ये है ना, वो ये है कि भाई साल भर एमआईटी का, इस वक्त मैं एमआईटी की बात कर रहा हूं, कर्नाटक के मणिपाल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की, साल भर वहां ऑनलाइन क्लासेस चला था, लेकिन देश भर से सभी स्टूडेंट्स को बुलाया गया कैंपस में कि आपको एग्जाम देना है। तो बड़ा सवाल आज का है, एग्जाम जरूरी या इम्तिहान? आपको क्या लगता है which is more important, life और एग्जाम्स? नो डाउट इसमें कोई दो राय नहीं है कि एग्जाम्स हमारे लाइफ का, स्टूडेंट के लाइफ का स्पेशली एक इंटीग्रल पार्ट है, अभिन्न अंग है, जिसको अलग नहीं किया जा सकता। लेकिन सवाल उठता है किस कीमत पर। अगर मैं आपको जस्ट कुछ समय पहले की बात बताऊं तो महाराष्ट्र के वाशिम में पूरे हॉस्टल को कंटेनमेंट जोन बनाया गया, क्योंकि वहां भी जो स्टूडेंट्स की संख्या निकली थी कोविड केसेस में वो थी 229।
जिसमें टीचर्स भी इंक्लूड थे और स्टाफ भी। हरियाणा में 24 फरवरी को केसेस देखने को मिला था, छह सौ उनतीस स्टूडेंट संदिग्ध थे। क्या कुछ हुआ अभी मुझे और ज्यादा उसका जानकारी नहीं है। करनाल हरियाणा की बात करें तो 57 केसेस, कुछ 10 15 20 दिन पहले की मैं आपको बात बता रहा हूं, ये करनाल का बात है। कैसे लेंगे हम board exam 2021 जब बच्चे पूरी तरह से टेंशन में हैं? देखो बच्चों, ये पेरेंट्स सभी को मैं, जो भी मेरे इस वीडियो को इस वक्त देख रहे हैं, मैं चाहता हूं कि आप ज्यादा से ज्यादा ये, इस वीडियो को स्प्रेड कीजिए, क्योंकि हमारा स्ट्रेट सवाल है एजुकेशन मिनिस्टर से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, कि माना कि एग्जाम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बट क्या किसी भी एक स्टूडेंट के लाइफ के ऊपर में ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है? ये कहना कि भाई हमने सक्सेसफुली कंडक्ट कराया था जेई एग्जाम को या नीट को, it's not the perfect answer. एकदम परफेक्ट आंसर नहीं है ये आंसर देना, क्योंकि जहां एक एग्जाम जो महीना भर चलता है और जहां एक एग्जाम जो दो पांच दिन चलता है, उससे आप कंपैरिजन नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं कर सकते। और that is also एक वो केस जहां पे एक बोर्ड से अगर हम अकेले सीबीएसई की बोर्ड करें तो लाखों की संख्या है। अकेले हम पंजाब बोर्ड की अगर हम बात करें तो छह लाख चालीस हजार स्टूडेंट्स हैं। महाराष्ट्र में इस वक्त केसेस देखने को मिल रहा है 126% की दर से, जो कि पिछली बार के जो अटैक हुआ था कोविड का उससे कहीं ज्यादा है। कई राज्यों में यहां पर अभी लॉकडाउन की स्थिति है, नाइट कर्फ्यूज लगे हुए हैं। बच्चे किस तरह से पढ़ेंगे, किस तरह से एग्जाम्स देंगे? अगर एग्जाम्स हम उनको जबरदस्ती दिलवा भी देते हैं तो ठीक है, कई बच्चे जो कि मान लेते हैं कि बहुत ज्यादा एक्टिव हैं वो अपना केयर कर ले रहे हैं, लेकिन जिन स्टूडेंट्स को गाइडेंस की जरूरत पड़ती है, ट्यूशंस की जरूरत पड़ती है, हेल्प की जरूरत पड़ती है, टीचर्स की जरूरत पड़ती है, उनको वो कहां से अचीव होगा? और इतने मेंटल ट्रॉमा में, प्रेशर में वो कितना अपना 100% दे पाएंगे? तो is it far enough? Enough मेरे ख्याल से बराबर मौका मिलना चाहिए था सभी स्टूडेंट्स को। माना कि एग्जाम को थोड़ा CBSE board की अगर मैं बात करूं या कई अदर बोर्ड्स की भी, तो थोड़ा डिले किया गया है। पंजाब ने भी अपने Class 10 12 के एग्जाम्स को एक महीना आगे के लिए फॉरवर्ड किया है, लेकिन is it far enough? बात यहां पे दो चीजें साथ साथ चल रही हैं। एक ये कि कोविड का सेकंड वेव जो है वो स्टार्ट हो चुका है, केसेस कई राज्यों में 1000 से ज्यादा के देखने को मिल रहे हैं कई राज्यों में, और जो कि कई राज्यों में तो पिछले बार की तुलना में भी ज्यादा है, उससे भी ज्यादा है। तो पहला तो यह है कि पेंडेमिक सिचुएशन जो है वो वर्स्ट हुआ है और आगे बढ़ा है, ठीक है। सेकंड ये है कि जो मेंटल ट्रॉमा से स्टूडेंट्स गुजर रहे हैं, मैं इसको फील कर सकता हूं क्योंकि मेरे पास में हर दिन कितने ही, ना जाने कितने ही वॉइस मैसेजेस आते हैं, मेल्स आते हैं, टेलीग्राम मैसेजेस आते हैं। I just can't believe, answer दे पाना मुश्किल होता है। और मेरे ख्याल से सारे लोग इस बात को समझेंगे कि हर एक चैट को आंसर करना, रिप्लाई करना मुश्किल है, ईमेल को रिप्लाई करना मुश्किल है। लेकिन I can feel that कि वो जो बच्चों की परेशानी है, इवन कितने पेरेंट्स लिखते हैं, उसको हम किस तरह से एड्रेस करें, ये मामला बहुत गंभीर है। सिर्फ एग्जाम ले लेना, मैंने बार बार ये बात कहा है कि एग्जाम को रोकने की बात आज से पहले कभी नहीं हुई है। कि कोई भी अगर पेरेंट्स ही याद कर लें, टीचर्स याद कर लें, क्या आप लोगों के समय में, हमारे समय में कभी भी ऐसा हुआ था कि किसी स्टूडेंट ने एक सिंगल एग्जाम, भले ही वो एक थर्टी मार्क्स का या किसी भी मार्क्स का पीरियोडिक टेस्ट हो या एक कोई भी टेस्ट हो, रोकने की बात किसी ने की थी? कभी आज तक किसी ने नहीं की थी। बट सिनेरियो अभी अलग है। साल भर से लर्निंग गैप बढ़ा है, ये खुद कहना था पार्लियामेंट्री कमेटी का जो कि इस पूरे मामले को जज कर रहे थे। और पार्लियामेंट्री पैनल ने तो यहां तक कहा था कि भाई स्पेशली सीबीएसई बैंक जो सीबीएसई वाले स्टूडेंट्स हैं class 10 12 के, उनको बिग क्वेश्चन बैंक दीजिए और उसी के अंदर से क्वेश्चन पूछिए। कहां आया बिग क्वेश्चन बैंक? महाराष्ट्र में क्वेश्चन बैंक रिलीज भी हुआ, लेकिन वहां पर 25% सिलेबस रिडक्शन लगाया गया था और जो क्वेश्चन बैंक रिलीज हुआ वो 25% सिलेबस के भी अंदर का क्वेश्चन सब था। स्टूडेंट्स में परेशानी का माहौल है, टीचर्स परेशान है, किस किस तक अपनी फरियाद पहुंचाएं, एक बड़ा सवाल है। अभी हमने एमआईटी का रेशियो जो देखा है, अभी जो केसेस देखे हैं, वो एक खतरे की घंटी है मेरे ख्याल से, जिसको हमें फील करना चाहिए। अगर हम इस तरह से एग्जाम किसी तरह से कंडक्ट करवा भी लेते हैं तो हर बच्चा अपना आवाज शायद नहीं पहुंचा पा रहा है। इस पे भी मुझे आप लोगों का जवाब चाहिए। कई स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो अपना बात खोल के नहीं बोल पा रहे और एट the end, बोलते हैं ना, at the end of the day, एक बार बच्चा लिख लेता है एग्जाम, मार्क्स कम आ जाते हैं, तो इंडिया जैसे कंट्री में जहां मार्क्स एक कागज का टुकड़ा किसी स्टूडेंट का सब कुछ सर्टिफिकेट होता है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, मतलब मार्क्स कम आ गए तो स्टूडेंट्स बेकार है, मार्क्स अच्छे आ गए तो he is well and good, बहुत अच्छा, डैम गुड। तो हमारे यहां पे ये बहुत बड़ा मुश्किल है। कल को कोई बच्चा अपने इंटरव्यू में जाकर के किसी में बोलेगा कि भाई मेरे इस वजह से आए थे कि मेरे फैमिली में बीमार था कोई, कोई कोविड पेशेंट था, मेरे एरिया में कंटेनमेंट जोन था, मैं बाहर नहीं निकल पा रहा था, एक साल तक लर्निंग गैप था, ऑनलाइन क्लासेस तो कभी चले नहीं थे। Who will accept these kind of logics? आज इसको लॉजिक कहा जा रहा है, लेकिन कल यही जो उस तरफ अभी कैमरे के उस तरफ हैं आप सभी लोग, बहुत सारे सैकड़ों लाखों लोग इसको एक्सक्यूजेस का नाम देंगे, बहाना का। क्या रे यार बहाना मार रहे हो यार, लेकिन ये बहाने नहीं है। बड़ा सवाल है, एग्जाम जरूरी या इम्तिहान, जवाब आपको देना है और बने रहिए। हम आपका वॉइस, आपकी आवाज लगातार कंसर्निंग अथॉरिटीज तक उठा रहे हैं, ना सिर्फ CBSE board बल्कि ICSE, ISC board and other state boards as well. हम सभी की बातों को उठा रहे हैं, तो बने रहिए हमारे साथ में और लेटेस्ट अपडेट हम आपको दे रहे हैं हर चीज का। साथ ही साथ में हम आपको नोट्स प्रोवाइड करा रहे हैं class 10, 12, 9, 11 के, तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहां से आप जल्दी से इंपॉर्टेंट नोट्स हैं वो ले लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, पीडीएफ फॉर्म में है, डाउनलोड आप कर सकते हैं।
पहली बार अगर हमारे चैनल में आए हैं तो कीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही साथ जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हैं आप इन वीडियोस को शेयर कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं हमारे चैनल को, तो प्लीज सपोर्ट कीजिए, क्योंकि आप सिर्फ हमारे चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, आप सभी एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। तो एक दूसरे को सपोर्ट करने के नाम पर please share these videos, every videos, because हमारे हर वीडियो में हम आपकी आवाज बन करके आ रहे हैं। हमारे अदर चैनल्स फॉर स्टडीज और माई सीबीएसई गाइडलाइन के लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं, उन्हें भी प्लीज सपोर्ट कीजिए। साथ ही साथ ट्विटर और टेलीग्राम पे तो हमें फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। बने रहिए मेरे साथ में। जय हिंद, जय भारत।